दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे Reliance Jio के 5G के बारे में। अभी अभी AGM था रिलायंस का, एनुअल जनरल मीटिंग जो एवरी ईयर होती है वो I think चल ही रहा है, बट जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी वो मैं यहाँ पर कवर करने वाला हूँ और खास करके यहाँ पर 5G के बारे में आपको बताने वाला हूँ। स्पेसिफिकली ये वीडियो जो है वो Reliance Jio का जो 5G Launch है उसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ आफ्टर this intro. दोस्तों अगर आप Reliance Jio यूज़ करते हैं और आप इंतजार कर रहे हैं कि यार कब 5G Launch होगा, तो ये वीडियो आपके लिए ज़रूर से हेल्पफुल हो सकता है। इस वीडियो को आप पूरा देखिए, यहाँ पर कंप्लीट Information आपको मिलने वाली है। सबसे पहले तो अभी जो AGM हुआ है इसमें काफ़ी सारी यहाँ पर जो है वो discuss किया है Reliance Jio ने कि कब इनका जो 5G है वो Launch होने वाला है और 5G के क्या क्या बेनिफिट्स इन्होंने बताए, वो सब कुछ यहाँ इस वीडियो में मैं discuss करूंगा। तो सबसे पहले बात करें यहाँ पर 5G जो होगा वो दो तरह का 5G होता है, एक स्टैंड अलोन होता है और एक नॉन स्टैंड अलोन होता है। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं jio की, तो Reliance Jio जो क्या कर रहा है वो स्टैंड अलोन 5G लेके आने वाला है। तो ये जो दोनों है स्टैंड अलोन और नॉन स्टैंड अलोन, इन दोनों के बारे में डिफरेंस आपको बता देता हूँ। जो नॉन स्टैंड अलोन होता है ये क्या करते हैं जो कंपनी वाले, ये जो 4G जो सिग्नल जा रहा है उसी में वो 5G का सिग्नल देके आपको 5G की स्पीड में ले जाने की कोशिश करते हैं। यानी कि हार्डवेयर वही होगा बट उसी में वो कुछ सॉफ्टवेयर इंप्रूवमेंट करके आपको जो है यहाँ पर जो है स्पीड बढ़ा के आपको 5G का यहाँ पर सर्विस देने की कोशिश करते हैं। तो ये होता है नॉन स्टैंड अलोन 5G। यहाँ पर कोई ज्यादा खास इंप्रूवमेंट आपको देखने को नहीं मिलती, बट हाँ थोड़ी बहुत आपकी स्पीड बढ़ जाती है, लेटेंसी की ज्यादा डिफरेंस यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। तो ये होता है नॉन स्टैंड अलोन 5G, जो कि एयरटेल मेरे ख्याल से लाने वाला है। एयरटेल या वीआई की हम बात करें, नॉन स्टैंड अलोन भी लाएगा, स्टैंड अलोन भी लाएगा एयरटेल। अगर हम स्पेसिफिकली jio की बात करें, जो अभी अभी AGM में यहाँ पर अनाउंस हुआ है, वो हुआ है stand alone 5G। Stand alone 5G यहाँ पर ये होता है कि आपको कंप्लीटली जो 4G network है उससे कंप्लीटली एक डिफरेंट नेटवर्क देखने को मिलेगा। यानी कि जो 2G और 3G में जो डिफरेंस था, या फिर हम बात करें जो 2G और 4G में जो डिफरेंस था, वो यहाँ पर होने वाला है। तो 4G एक पूरा उनका अलग नेटवर्क होने वाला है और जो 5G है वो पूरा अलग नेटवर्क होने वाला है। उसका हार्डवेयर अलग होगा, उसका पूरा जो सिग्नल होता है वो पूरा अलग होगा, जो जो भी सिग्नल बैंडविड्थ उन्होंने ले रखी है, जो भी बैंड उन्होंने ले रखा है वो पूरा अलग होगा। तो यहाँ पर आपको कौन ये देखने को मिलेगा कि आपके जो नॉर्मल जो 4G phone है उसमें Reliance Jio का 5G नहीं चलने वाला। और यहाँ पर हम बात करें एयरटेल की, तो एयरटेल में अगर कभी एयरटेल Launch भी करता है नॉन स्टैंड अलोन 5G, तो यहाँ पर आपको जो आपके 4G phone है उनमें भी 5G की आप स्पीड देखने को मिल सकती है। यानी कि आपको जो अभी तक की स्पीड मिल रही थी, जो भी मिलती है 20-25 Mbps की स्पीड, उसमें आपको इंक्रीज होकर वो 100-150 Mbps की भी स्पीड हो सकती है अगर non stand alone 5G launch कर दिया एयरटेल या फिर दूसरे सर्विस प्रोवाइडर ने तो। बट जो jio है, jio में ऐसा नहीं होने वाला है। jio का अगर 5G use करना है आपको तो यहाँ पर आपको नॉन जो 5G phone है आपके, एक तो वो 5G जो फोन है तो सबसे पहले आपके पास 5G फ़ोन होना चाहिए जो कि 5G सपोर्ट करे और फिर आपको जो है अच्छी खासी स्पीड मिलेगी, वो भी वन जी बी पी एस तक। बिल्कुल से यहाँ पर जो है रिलायंस ने अपनी स्पीड भी बताई है कि यहाँ पर जो स्पीड होने वाली है, जो मैक्सिमम आपको स्पीड मिलेगी वो वन जी बी पी एस तक की स्पीड आपको देखने को मिलेगी। जैसे कि इस एड में यहाँ पर बताया है कि आपको फ़ोन में ही वन जी बी पी एस की स्पीड देखने को मिल रही है। बट अगर हम बात करें यहाँ पर जब फोर जी लॉन्च हुआ था तो स्पीड की हमें कहा गया था कि 100 या 200 एम बी पी एस की स्पीड मिलेगी। बट क्या आप लोगों को अभी तक, आज तक आपके फ़ोन में 100 एम बी पी एस की स्पीड मिली है? मतलब मुझे एक स्क्रीनशॉट बता दीजिए कि यहाँ पर मुझे सौ एम बी पी एस की स्पीड मिल रही है। मुझे तो नहीं मिली, मतलब मुझे 40-50 मिली है, वो भी मॉर्निंग में जब कोई भी इंटरनेट यूज़ नहीं कर रहा हो तब मुझे 40-50 एम बी पी एस की स्पीड मिली है। और कुछ लोग ऐसे होंगे जो शायद जिनको 100 एम बी पी एस की मिली होगी, बट स्टिल जब दिन चालू होता है और यहाँ पर मैं बात करूँ जो नॉर्मली, नॉर्मली जैसे अभी की मैं बात करूँ, अभी करीबन दो ढाई बज रहे हैं, तब अगर आप स्पीड चेक करेंगे तो आपको 10 या 12 एम बी पी एस से ज़्यादा की स्पीड नहीं मिलेगी फोर जी में भी। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन मार्क लगता है कि क्या रियली में हमें वन जी बी पी एस की स्पीड मिलेगी फाइव जी में भी? तो मुझे नहीं लग रहा मिलेगी, वही यहाँ पर 200 या 300 एम बी पी एस पे आके वो अटक जाएगा और यही आपका 5G होने वाला है। तो यहाँ पर बैंड की हम बात करें तो हो गई स्पीड की बात। अगर हम बैंड की बात करें तो जो बैंड लिए हैं रिलायंस jio ने 700 मेगाहर्ट्ज़ वाला बैंड लिया है, जो कि एक सिर्फ रिलायंस jio के पास ही है। अगर मैं बात करूँ तो जो 700 मेगाहर्ट्ज़ वाला जो बैंड है वो सिर्फ रिलायंस jio के पास है और किसी के पास नहीं है। उसी को एक ही बैंड था और वो सिर्फ रिलायंस jio ने परचेस कर लिया है और किसी के पास नहीं है। अब ये जो बैंड है ये स्पेशल क्यों है? ये स्पेशल इसलिए है क्योंकि यहाँ पर इसमें इंडोर कवरेज आपको काफ़ी अच्छा मिलेगा। 5G का आपको पता है कि जो, जो सिग्नल होते हैं वो इस तरह से यहाँ पर बनाए गए हैं कि उसमें स्पीड और जो आपकी लेटेंसी है वो एकदम कम हो, तो इसकी वजह से इसकी जो रेंज है वो कम हो जाती है। जितनी ज़्यादा रेंज कम होगी उतनी ज़्यादा लेटेंसी भी कम मिलेगी और स्पीड ज़्यादा मिलेगी। तो लेटेंसी और स्पीड अगर आपको ज़्यादा देखना है या लेटेंसी कम देखना है तो यहाँ पर आपको जो है रेंज कम होनी चाहिए। काय से? आपके टावर से आपकी जो डिवाइस आप यूज़ कर रहे हैं मोबाइल डिवाइस, उससे आपके टावर की जो रेंज है वो कम होनी चाहिए। तो यहाँ पर ज़्यादा अगर ये जो 700 वाला जो बैंड इसने लिया है रिलायंस ने, रिलायंस को मिला है, उसमें जो एक्स जो ऑलरेडी टावर है रिलायंस के उसी पे वो वर्क करके एक्स्ट्रा टावर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी रिलायंस को। क्योंकि अगर यहाँ पर अगर हम बात करें फाइव जी की तो उसको और एक्स्ट्रा टावर लगाने की जरूरत पड़ती है अगर ये बैंड नहीं लेता रिलायंस jio तो। बट ये वाला बैंड लेके उन्होंने ये कर दिया है कि यहाँ पर जो है जैसे फॉर एग्जाम्पल है कि कोई गाँव है तो वहाँ पर एक टावर है रिलायंस jio का, तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा एक टावर और लगाने की जरूरत पड़ेगी या फिर एक ही टावर में काम हो जाएगा फाइव जी के लिए भी। तो ये यहाँ पर कॉस्ट पूरा बचा लिया रिलायंस jio ने वो बैंड खरीद के। और एयरटेल में ऐसा नहीं होगा, मैं भी शायद हो जाए, बट वही स्टिल अगर ऐसा करेगा एयरटेल कि फाइव जी में भी वही एक ही टावर में बैंड कम करके, तो या तो नेटवर्क की प्रॉब्लम आएगी या यहाँ पर दिक्कत आएगी आपको स्पीड की, स्पीड नहीं मिलेगी क्योंकि कुछ ना कुछ करके वो जो है वो सिग्नल तो बढ़ा देते हैं बट फिर वही स्पीड की दिक्कत आती है क्योंकि यहाँ पर वही है कि उसकी जो बैंडविड्थ है वो कम होती है। 5G की यहाँ पर जो रेंज है वो कम होती है, बैंडविड्थ कम होती है, तो यहाँ पर स्पीड का इशू आपको देखने को मिल सकता है। दो बैंड और लिए हैं Reliance Jio ने, एक 26 गीगाहर्ट्ज और 3500 मेगाहर्ट्ज, और ये जो बैंड है ये आउटडोर में आपको यूजफुल होंगे। अब बात करते हैं यहाँ पर Launch की, जिसका आपको बेसब्री से इंतजार था। Launch कब होगा, आखिर में ये हमको मिलेगा कब, रियल लाइफ में ये कब आएगा, रियलिटी में ये कब आएगा। तो जैसे कि हम स्पीड की बात कर रहे थे यहाँ पर कि वन जी बी पी एस की स्पीड आपको मिल रही है, वो इनके एड में ये बता रहे हैं कि वन जी बी पी एस की स्पीड मिल रही है। बट जब ये रियल लाइफ में आएगा, ये प्रैक्टिकली हम करेंगे, जब सब लोग इसको यूज़ करेंगे तो वन जी बी पी एस तो मुझे नहीं लग रहा मिलेगी, बट स्टिल let's see, देखते हैं कि क्या कितनी स्पीड हमें मिल पाती है। ये Launch होने वाला है, अगर हम Launch की बात करें तो ये Launch होने वाला है Diwali पे। अब यहाँ पर एक कैच ये है कि Diwali पे सब लोकेशन पे Launch नहीं होगा, कुछ ऐसे स्पेसिफिक जो मेजर सिटीज हैं वहां पर ये Launch होगा। और वो सिटीज कौन सी है? वो सिटीज है दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई। तो इन मेजर सिटीज में, जो मेट्रो सिटीज भी हम बोल सकते हैं, इनमें ये Launch होने वाला है सबसे पहले Diwali को। इस Diwali को ये Launch हो जाएगा। मतलब आप सोच के देखिए, Diwali बस अभी आने वाली है दो महीने बाद, तो दो महीने बाद Jio का 5G आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको बेस्ट जो इंतजार था, अगर आप इन सिटीज़ में रहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आप इनमें से कौन सी सिटीज़ में रहते हैं और आपको 5G यहाँ पर मिलने वाला है। मैं इन सिटीज़ में से एक में भी नहीं रहता हूँ, तो I think मुझे थोड़ा और वेट करना पड़ेगा। बट कितना वेट, आपका यही क्वेश्चन होगा कि यार अगर हम इन सिटीज़ में नहीं रहते हैं तो हमें कितना वेट करना पड़ेगा। तो ये भी Reliance Jio ने बताया कि आपको दिसंबर 2023 यानी कि एक साल और वेट करना पड़ेगा, आपको एक साल और चार महीने करीबन आपको वेट करना पड़ेगा, तब जाके आपके यहाँ पर फाइव जो है वो 5G आ जाएगा Jio का। दिसंबर 2023 तक Reliance Jio ने ऐसा क्लेम किया है कि वो हर तालुका, हर तहसील में Reliance Jio 5G लेके आ जाएंगे। यानी कि एक साल में, ऐसा नहीं होगा कि एक साल बाद ही आपको मिलेगा अगर आप कोई सिटीज में रहते हैं तो। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं एमपी, तो एमपी में ऐसा नहीं होगा कि दिसंबर 2023 में ही आएगा। एमपी में ऐसा होगा कि मिड में या फिर हम बात करें स्टार्टिंग में, जो मार्च या अप्रैल की हम बात करें तो एमपी में कुछ सिटीज़ में जैसे कि भोपाल, इंदौर हो गए, तो वहाँ पर Reliance Jio को जो 5G है वो Launch हो जाएगा। बट यहाँ पर ऐसा क्लेम किया है Reliance Jio ने कि दिसंबर 2023 तक ये सारे तहसील को कवर कर लेगा, तहसील, तालुका, गांव, छोटे-छोटे गांव तक ये 5G पहुंच जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि एक साल में पूरा 5G हो जाएगा पूरा इंडिया Reliance Jio से। अब एयरटेल और बाकी के अभी तक कोई अपडेट नहीं है कि ये कब तक Launch करेंगे, बट Reliance Jio की यहाँ पर पूरी अपडेट आ चुकी है। तो यही था Reliance Jio 5G के बारे में AGM में। एक और एक अपडेट है जो कि इस वीडियो के बाद आपको मिलेगा, जो कि बहुत ही धमाकेदार अपडेट है। रिलायंस का एयर फाइबर आने वाला है, तो एयर फाइबर के बारे में भी मैं डिटेल बताऊंगा आपको इस वीडियो के नेक्स्ट वीडियो वो आने वाला है। तो जल्दी से आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल सब्सक्राइब कर लो बेल आइकन के साथ, ताकि आगे आने वाले वीडियोस आपको मिलते रहें। और लाइक कर दो इस वीडियो को अगर आपको ये थोड़ी सी भी Information जो है वो इन्फॉर्मेटिव लगी है, आपके यूजफुल है, तो इस वीडियो को लाइक कर दो और शेयर कर दो अपने उन फ्रेंड्स के साथ में जो वेट कर रहे थे बेसब्री से Reliance Jio के 5G launch का।
उनको ये शेयर कर दो वीडियो को और कमेंट करके बताओ कि आप इनमें से कौन सी सिटीज़ में रहते हो, क्या आपको 5G मिलने वाला है एक दो महीने बाद या फिर आप मेरी तरह वेट करने वाले हो। लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर लो चैनल को बेल आइकन के साथ ताकि आगे नए वीडियोस आपको मिलते रहें। That's all for this time, thanks for watching.